अगर आप स्टेट बैंक के ग्राहक है तो आपके लिए जरूरी खबर है बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए बड़ा एलान किया है जिससे ग्राहकों को सीधा फायदा मिलेगा इसके तहट अगर आप एक लाख रुपे तक का बैलेंस मेंटेन करते हैं तो आपको ATM ट्रांजेक्शन पर किसी तरह का चार्ज नहीं देना होगा इतना ही नहीं अगर आप किसी और बैंक के ATM से पैसे निकालते हैं तो आपको तीन ट्रांजेक्शन फ्री मिलेंगे वही नॉन SBI ATM से पैसे निकालने की अलग लिमिट है अब नए नियम के तहट ग्रहकों को ATM से पैसे निकालने के लिए निश्चित सिमा के बाद अलग शूल का देना पड़ेगा अब आपको SBI और नॉन SBI ATM के आदार पर 5 से 20 रुपे तक का चार्ज देना पड़ेगा अगर आप SBI ATM से तैय लिमिट से ज़्यादा पैसे निकालते हैं तो आपको 10 रुपे तक का चार्ज देना पड़ेगा वही non SBI ATM से तैय लिमिट से ज़्यादा पैसे देने पर आपको 20 रुपे का चार्ज देना पड़ेगा अब नए नियम एक तहद SBI के बैंक ATM से बैलंस चेक करने के लिए 5 रुपे और अन्य बैंकों के ATM से बैलंस चेक करने के लिए आपको 8 रुपे का चार्ज देना होगा लेकिन अगर आप एक लाख रुपे से ज़्यादा का बैलेंस मेंटेन करते है तो आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा वही इंटरनेशनल बैलेंस ट्रांजेक्शन पर आपको कुल ट्रांजेक्शन चार्ज 3.5 प्रतिशत और 100 रुपे एक्स्ट्रा देने होगे यानि नए नियम के ताद SBI के ग्रहाकों को बड़ा फाइदा मिलेगा अब आप आराम से बैंक ATM इस्तेमाल कर सकेंगे वो बिना कोई चार्ज दिये लेकिन इसके लिए आपके खाते में एक लाख रुपे मिंटेन रहना आनिवारिया होगा